मैं आपको Natural Gas के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले दिनों में आपको Natural Gas के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो सबसे पहले मैं डॉलर इंडेक्स के ऊपर एनालिसिस करूंगा, तो वहां पे देखोगे तो लगभग लगभग पाँच परसेंट की तगड़ी जंप, और एमसीएक्स मार्केट में देखोगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे नौ परसेंट के आसपास तगड़ी जंप आपको देखने को मिल रही है। अभी देखोगे तो डे हाई पे जाके ट्रेडिंग हो रहा है। बहुत दिन से एक रेंज के अंदर ट्रेडिंग कर रहा था, लेकिन अब ये ब्रेकआउट हो चुका है, तो आने वाले दिनों में कहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो आपको मैं एक गुड न्यूज बताना चाहता हूँ। कल का एक सेशंस लिया था मैंने, वहाँ पे क्लियर कट बोला था कि आपको एनजी बहुत ऊपर जाते हुए मिलेगा। तो मैं लाइव मार्केट के ऊपर आपको यहाँ पे कोर्स के बीच में आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से आपको ट्रेंड आइडेंटिफाइड करना है, लाइव मार्केट के अंदर कैसे एंट्री करना है, लाइव मार्केट के अंदर एग्जिट कैसे करना है, लाइव मार्केट के अंदर स्टॉप लॉस कैसे लगाना है। ये पूरा तरीका मैं आपको यहाँ पे ऑनलाइन सेशंस लेते हूँ, तो ऑनलाइन सेशंस लेता हूँ, वहाँ पे मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। तो बिल्कुल आप लोवेस्ट फीस के साथ बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक प्लान किया है कि जितने भी कम्युनिटी में मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर है सबको मैं पढ़ाऊँ, सबको बिल्कुल लोवेस्ट फीस के साथ मैंने स्टार्ट किया ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोग ये सेशन ज्वाइन कर सके, अच्छा फायदा उठा सके, गलत ट्रेड को एनालिसिस ना करे, सही से ट्रेंड आइडेंटिफाइड कैसे करते हैं, एंट्री परफेक्ट कैसी होनी चाहिए, एग्जिट परफेक्ट कैसा होना चाहिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं और प्राइस एक्शन के बेस के ऊपर कैसे एनालिसिस करना है, ये सब चीज मैं कोर्स के बीच में सिखाने की कोशिश करता हूं। तो कोर्स कहां से डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी, दो ऑप्शन है आपके पास। एक ऑप्शन मैं बता देता हूं, मैं यहाँ पे nine seven nine seven double seven three two one nine ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसके ऊपर आप मुझे व्हाट्सअप कर लीजिए। नेक्स्ट बैच जो भी होगा तो उसके डिटेल इंफॉर्मेशन मैं बता दूंगा। अभी नवंबर की पूरी बैचेस मेरे फुल है। नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास है तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे मैं वहाँ पे अपडेट भेजता रहूँगा कि आपको नेक्स्ट बैच नेक्स्ट बैच कब है, तो उसके रिगार्डिंग आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। वहाँ पे मैं लेटेस्ट अपडेट डालता रहता हूँ और इंट्राडे के लेवल्स भी मैं प्रोवाइड कराता हूँ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अभी बात करते हैं लाइव सेशंस की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं ट्रेंड एनालिसिस करूंगा। सबसे पहले मैं ट्रेंड आइडेंटिफाइड करूंगा कि मुझे अभी तक ट्रेंड कैसा नजर आ रहा था और अभी कैसा नजर आ रहा है ट्रेंड। तो देख लीजिए, मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। अभी आप देख सकते हो जब तक इस ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड कर रहा था तब तक ये मेरे लिए सेल था, ध्यान में रखना। और ये ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेंड हो गया तो अभी मेरे लिए बाय ट्रेंड बन गया। कैसे बाय ट्रेंड बन गया देख लीजिए, यहाँ पे एक बार टच किया था फिर गिरावट, यहाँ पे टच करके फिर गिरावट, यहाँ पे टच करके फिर गिरावट, अभी ये ब्रेकआउट कर चुका है। तो अभी यहाँ से जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था, इसके प्रीवियस रेजिस्टेंस देख लीजिए, बहुत स्ट्रांग रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था 7.30 के आसपास। अभी इसके ऊपर सस्टेन करके 7.80 के आसपास अभी लाइव मार्केट चल रहा है। नेक्स्ट रेजिस्टेंस कहाँ पे निकल के आ रहा है, नेक्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है नौ डॉलर के आसपास। तो आने वाले दिनों में आपको किसी को यहाँ पे बाई की एंट्री लेना है तो अगेन सेवन डॉलर के आसपास मिलता है तो अगेन बाई की एंट्री बना लीजिए। आने वाले दिनों में आपको यहाँ पे जो टारगेट रहेंगे नौ डॉलर तक रहेंगे। स्टॉप लॉस जब तक ये सिक्स डॉलर का नीचे नहीं आता तब तक आपको सेल की पोजीशन नहीं बनाना है, ध्यान में रखना। बड़े टाइम फ्रेम पर देख लीजिए, आपको जब तक सिक्स डॉलर के नहीं आता तब तक आपको यहाँ पे सेल की पोजीशन नहीं बनाना है। तो ये चीज़ें मैं कोर्स के दौरान सिखाने की कोशिश करता हूँ, वो भी लाइव मार्केट के अंदर। तो बिल्कुल आप लोवेस्ट फीस के साथ बिल्कुल ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि ऐसा कोर्स आपको बिल्कुल बार बार नहीं मिलेगा और इतना अच्छा Technical Analysis आपको कोई भी नहीं सिखाएगा, ध्यान में रखना। मैं सिंपल तरीके से आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से आपको यहाँ पे ट्रेंड आइडेंटिफाइड करके ट्रेड लेना है। अभी बात करेंगे हम mcx मार्केट की। mcx मार्केट के ऊपर आपको Natural Gas के ऊपर आने वाले दिनों में क्या करके चलना चाहिए। अभी जो यहाँ पे ट्रेंड आइडेंटिफाइड किया वो मैंने डॉलर इंडेक्स के ऊपर किया। अभी यहाँ पे हम करेंगे एनालिसिस यहाँ पे mcx मार्केट के ऊपर। mcx मार्केट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले मैं ट्रेंड आइडेंटिफाइड करूंगा तो यहाँ पे देख लीजिए 800 के आसपास एक हाईएस्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। वहां से डेली डे बाय डे के ऊपर ये देखोगे तो कम से कम ये जो गिरावट आ रही थी 440 के आसपास आपको कंटिन्यू नॉन स्टॉप गिरावट देखने को मिला था। तो सबसे पहले मैं ट्रेंड आइडेंटिफाइड करूंगा कि यहाँ पे बड़े टाइम फ्रेम पे आपको ट्रेंड कैसा नजर आ रहा है। तो आप क्लियर समझ सकते हो कि जब इस ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड कर रहा था तब तक ये मेरे लिए सेल था। अभी आज पहला दिन ऐसा है जो ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन करते हुए रेजिस्टेंस के ऊपर आपको सस्टेन करते हुए देखने को मिल रहा है। पिछले वाला जो रेजिस्टेंस था बिल्कुल यहाँ पे रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है जो अभी लाइव मार्केट में ट्रेडिंग हो रहा है। ध्यान में रखना four ninety five ninety five का एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। डायरेक्ट हम 600 पकड़ लेते हैं, 600 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस आ रहा है। कैसे देख लीजिए, यहाँ से गिरावट आई थी, रिट्रेस किया, यहाँ पे फिर गिरावट आई, फिर रिट्रेस किया, फिर गिरावट, अभी फिर वहीं पे वही अभी रेंज कर रहा है, नीचे का रेंज ऊपर का रेंज, तो इस रेंज के बीच में यहाँ पे ट्रेडिंग कर रहा है। यही आपको मैं कोर्स के बीच में सिखाता हूँ, वो भी लोवेस्ट फीस के साथ। तो बिल्कुल आपको ज्वाइन करना चाहिए, ऐसे देरी मत करिए, ऐसा एनालिसिस आपको कोई भी नहीं पढ़ाने वाला है, ध्यान में रखना। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे एक चीज़ लगाया मैंने और यहाँ पे और एक कलर चेंज कर दिया। तो देख लीजिए यहाँ पे अभी डबल कंफर्मेशन कैसे मिल रहा है। एक तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गया, ये तीनों चीज हो गई, एक दो तीन, ये ट्रिपल यहाँ पे यहाँ पे निकल के आया एक रेजिस्टेंस। और यहाँ पे देख लीजिए तीन चार दिन तक यहाँ पे कंसोलिडेशन किया था 468 का, तो 470 का राउंड फिगर पकड़ लेते हैं, यहाँ पे 470 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है। इस रेंज के अंदर काफी दिन से ट्रेडिंग कर रहा है। अभी यहाँ पे 60 मिनट तक ये सस्टेन करता है, अगेन 600 के आसपास सस्टेन करता है, तो ये बुल रन में चला जाएगा और आपको अच्छे खासे तगड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे ब्रेकआउट दे चुका है, लेकिन हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस है उसने अभी ब्रेकआउट नहीं दिया। हमको हमेशा डबल कंफर्मेशन लेना है, जब डबल कंफर्मेशन देगा तभी हम बाई की पोजीशन बनाएंगे। तो ध्यान में रखिए यहाँ पे 600 के ऊपर ये 60 मिनट तक सस्टेन करता है तो बिल्कुल 700 के टारगेट के लिए बाई की पोजीशन बना सकते हो। अगेन यहाँ पे सस्टेन नहीं करता तो अगेन ये आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। तो मैं छोटे टाइम फ्रेम पे लगाता हूँ, एक घंटे का चार्ट लगाता हूँ। तो यहाँ से किसी को सेल की पोजीशन बनाना है तो किस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हो और कहां तक टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं, तो ध्यान में रखना। फ्रेश सेल करना चाहते हो वो कहां पे सेल कर सकते हैं, तो यहाँ पे देख लीजिए 580 के नीचे सस्टेन करता है तो अगेन आप यहाँ पे फ्रेश सेल की पोजीशन बना सकते हो। 5605 के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे आप सेल की पोजीशन बना सकते हो, किसी को सेल करना है, क्योंकि अभी रेजिस्टेंस के आसपास ट्रेड कर रहा है, हो सके रेजिस्टेंस फिर ब्रेकडाउन कर दे तो आपको सेल करना है तो 580 के नीचे सेल करिए, 605 के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे पोजीशन बना सकते हो, ध्यान में रखना। अभी यहाँ पे हम बात करेंगे किसी को बाय की एंट्री करना है तो कहाँ पे बाय कर सकता है। तो बाय की एंट्री आप 600 के ऊपर बाय की पोजीशन बनाइए, 570 के स्टॉप लॉस के साथ आप कंटिन्यू बने रहिए। टारगेट यहाँ पे आपको आने वाले दिनों में 700 प्लस के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। जिस तरीके से मुझे यहाँ पे ट्रेंड लग रहा है उसके बेस के ऊपर बता रहा हूँ। लेवल्स आपको हमेशा याद रखना है, जिस लेवल के ऊपर बताया उस लेवल के ऊपर ही आपको बाय करना है, अदरवाइज बाय नहीं करना। 600 के ऊपर सस्टेन करेगा तभी आपको 700 के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हो। स्टॉप लॉस 570 का, ओनली 30 पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, बड़ा स्टॉप लॉस नहीं बता रहा हूँ, छोटे से छोटा स्टॉप लॉस बता रहा हूँ। आने वाले दिनों में ये लेवल्स आपको याद रखना है, जो ऑलरेडी बाय पे बैठा है उनको क्या करके चलना चाहिए। बिल्कुल यहाँ पे कंटिन्यू बाय पे बनी रही है 580 के स्टॉप लॉस के साथ। तो 580 नहीं आता तब तक आपको बाय के ऊपर बने रहिए। आने वाले दिनों में अगेन 700 के टारगेट के साथ आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो। जो सेल करना चाहते हैं वो क्या कर सकते हैं, जो ऑलरेडी सेल पे बैठे हैं उनको क्या करके चलना चाहिए। ऑलरेडी सेल पे बैठे हैं उनको वेट करिए 700 का, जब तक वो 700 नहीं जाता तब तक आप सेल की पोजीशन ऐड मत करिए। या 580 के नीचे सस्टेन करेगा तो अगेन आप सेल की पोजीशन बना सकते हो। स्टॉप लॉस आपके लिए 605 का रहेगा। तो ये लेवल्स आने वाले दिनों में एनजी के ऊपर इंपॉर्टेंट है, ये लेवल्स देख के आपको ट्रेडिंग करना है। अगेन आपको कोई भी डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, या कमेंट्स बॉक्स ओपन है वहाँ पे आपको कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट्स भी कर सकते हो। अगेन आपको कोई भी इंडिविजुअल क्वेरी है regarding to course, regarding to Telegram, तो आप मुझे 9797773219 इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। कंप्लीट जानकारी मैंने एनजी के ऊपर समझाने की कोशिश किया कि यहाँ पे जो रेंज चल रहा है अभी, तो बिल्कुल अभी रेजिस्टेंस के आसपास है। ये जैसे ही ब्रेक करेगा तो बिल्कुल आपको नॉन स्टॉप रैली आपको देखने को मिल सकता है। और एक रेजिस्टेंस के आसपास है तो एक गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा संभाल के ट्रेड लेना है। ब्रेकआउट के ऊपर काम करिए, आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। तो ये ब्रेकआउट आपको कैसे पहचानना है, ये डिटेल्स आपको मैं यहाँ पे कोर्स के बीच में सिखाने की कोशिश करता हूँ, लाइव मार्केट में सिखाने की कोशिश करता हूँ, लाइव सेशंस में सिखाने की कोशिश करता हूँ। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।